मिलक थाना इलाके में एक ही परिवार के चार लोगों ने खाया जहर महिला और दो बच्चों सही तीन की मौत हो गई जबकि पती गंभीर मिलक पुलिस पुरे मामले की तप्तीश में जुड़ गई है यहां एक ही परिवार के चार लोगों ने जहर खा लिया महिला और दो मासूम बच्चों की मौत हो गई तीन की मौतों से परिजनों में कोहराम मचा हुआ है पुलिस के अनुसार आर्थिक तंगी और पारिवारिक कले की वजह से जहर खाया है एसपी शगुन गौतम और एसपी अरुन कुमार भी घटना स्थल पर पहुँच गए पुलिस ने तीनों के शव को कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए भेज दिया है मृतक महिला के पती को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है पती से पुलिस पुछताश कर रही है पुलिस ने पुरे मामले में तफ्दीश शुरू कर दी है एसपी शगुन गौतम ने बताया कि अभी आर्थिक तंगी और घरेलु कले बताई जा रही है पहले बच्चों को जहर खिलाया गया फिर महिला और पती ने जहर खाया अभी मामले की तफ्दीश की जा रही है प्रेशी भी कंप्रेट मिलेगी उसके बढ़ना पक्षम दिश्चे लग रहा है कि महिला ने बच्चों को जहर खिया और उसके बाद फूश्टों बटी जहर की तिसने भी खाया और जो बता रहा है कि कुछ फानांशे प्रॉब्लम थी पैसे का लेंगें था फारीवारी कले वी बाक्षी इंडर्शिवेशन में क्लिये गए रही क्या है क्या हुआ थी इक बच्चा करीब पीन सार का है लड़का था बिसना बच्चा डेवर महिने का लड़का था अधा प्रॉब्लम थी प्रॉब्लम थी पर्चेश